हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बिना किसी टिकट काउंटर या साइबर कैफ़े पे जाए आप घर बैठे train की टिकट kaise book कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। इसका नाम है IRCTC rail connect. ये आपको अपने प्ले स्टोर में जाके डाउनलोड करनी है। इंस्टॉल होने के बाद आपको इसे सिंपली ओपन करना है। ओपन करने के बाद सबसे ऊपर देखिए राइट कॉर्नर में यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है, आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। इसके बाद साइन इन करने के लिए सबसे पहले आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, तो यहाँ पे रजिस्टर यूज़र पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपके सामने फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और एक यूज़र नेम यहाँ पे आपको क्रिएट करना है। फिर पासवर्ड, कंफर्म पासवर्ड, आपका first name, middle name, last name, आपकी डेट ऑफ बर्थ, नेशनलिटी और एक सिक्योरिटी क्वेश्चन। सिक्योरिटी क्वेश्चन इसलिए आपको यहाँ पे डालना है क्योंकि मान लीजिए आप इन इन फ्यूचर अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो आपको उसे फॉरवर्ड करने के लिए यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन लगाना पड़ेगा। ठीक है, सिक्योरिटी क्वेश्चन कुछ भी आप लगा सकते हैं। तो मैं जल्दी से सारी डिटेल फिल कर लेता हूँ। तो सारी डिटेल मैंने यहाँ पे अपनी फिल कर ली है और यहाँ पे आपको क्रॉस चेक करना है, कोई भी डिटेल आपकी गलत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, मेल फीमेल का भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। सारे डिटेल यहाँ पे चेक करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको अपना एड्रेस यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। ठीक है, और अगर आपका ऑफिस और एड्रेस यानी कि घर का एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पे नीचे कॉपी पे भी क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं जल्दी से इसे फिल कर लेता हूँ। तो मैंने ये अपने घर का एड्रेस यहाँ पे फिल कर दिया। ठीक है, और अगर मेरा ऑफिस का एड्रेस सेम है तो यहाँ पे कॉपी पे मेरे को क्लिक करना है। ठीक है, तो मेरा ऑफिस का एड्रेस अलग है तो मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे अपना ऑफिस एड्रेस भी फिल कर लिया है। सारे डिटेल चेक करने के बाद मेरे को यहाँ रजिस्टर पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेशन लिखा हुआ आ गया और हमारा जो यूज़र नेम यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देता हूँ। आप वापस से यहाँ पे आ जाएंगे, आपको साइन इन करना है और यहाँ पे अपना वही यूज़र नेम जो आपने बनाया था और पासवर्ड डालना है और एक कैप्चा कोड फिल करना है। आपको यहाँ लॉगिन पे क्लिक कर देना है। फिर आपका अकाउंट वेरीफाई होगा और आपके फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी पे ओटीपी भेजा जाएगा। दोनों ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ वेरीफाई यूज़र पे क्लिक करना है। कॉन्ग्रेचुलेशन, ओटीपी वेरीफिकेशन सक्सेसफुल हो चुका है। आपको ओके कर देना है। वापस से आप साइन इन पे आ जाएंगे। सेम आपका यूज़र नेम पासवर्ड फिल करके कैप्चा कोड फिल करके आपको लॉगिन करना है। इसके बाद आपको एक पिन जनरेट करना है फोर डिजिट का। ठीक है, ये पिन इसलिए जनरेट करना पड़ेगा, इन फ्यूचर आप इसे लॉगिन करते हैं तो आपको बार बार यूज़र नेम और पासवर्ड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैंने पिन यहाँ पे फिल कर दिया, मेरे को सबमिट करना है। सबमिट करते ही आपके सामने एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी और यहाँ पे सबसे ऊपर देखिए train का ऑप्शन और लोगो बना हुआ है, मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। अब आपको जर्नी कहाँ से कहाँ तक स्टार्ट करनी है, यानी कि फ्रॉम टू। तो सबसे पहले मैं फ्रॉम पे क्लिक कर देता हूँ, यानी कि मेरे को किस स्टेशन से अपनी train पकड़नी है। तो जैसे मेरे को मेरठ सिटी से जाना है तो यहाँ पे मैंने सर्च कर लिया एम डबल ई, ऑलरेडी यहाँ मेंशन आ गया मेरठ कैंट मेरठ सिटी। तो मेरठ सिटी पे मैं क्लिक कर देता हूँ।
और सेकंड स्टेशन पे मेरे को क्लिक करना है, तो यहाँ पे क्लिक कर देते हैं टू पे। तो टू होगा हमारा प्रयागराज जंक्शन, ठीक है। तो मेरठ सिटी से मेरे को प्रयागराज जंक्शन तक जाना है। इसके बाद नीचे देखिए हमारा डिपार्चर डेट आ रही है, तो मेरे को किस डेट को train की टिकट बुक करनी है, यहाँ पे मैं क्लिक करके उस डेट को सर्च कर लेता हूँ, ठीक है। डेट यहाँ पे मेंशन करने के बाद आपको यहाँ सर्च train पे क्लिक कर देना है। तो 25 तारीख को मेरे को यानी कि 25 नवंबर 2022 की टिकट बुक करनी थी। यहाँ पे हमारी दो train जा रही है, तो मेरे को संगम एक्सप्रेस से ठीक लग रहा है तो मैं संगम एक्सप्रेस पे यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। और यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे हैं, जैसे मेरे को स्लीपर पे जाना है, ठीक है, तो मैं स्लीपर पे क्लिक कर देता हूँ। स्लीपर पे क्लिक कर दिया, आप नीचे देखिए 25 नवंबर फ्राइडे का, और यहाँ पे अवेलेबल आ रहा है। अवेलेबल का मतलब है वेटिंग नहीं है, बिल्कुल कंफर्म आपकी टिकट यहाँ पे बुक हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे पैसेंजर डिटेल का ऑप्शन आ रहा है, मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है ऐड न्यू का, आपको ऐड न्यू पे क्लिक करके यहाँ पे पैसेंजर के डिटेल को फिल करना है। पैसेंजर की डिटेल आपको बिल्कुल ध्यान से फिल करनी है, जैसे उनका नाम, एज, जेंडर, नेशनलिटी और बर्थ। सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे चेक कर ली और फिल कर दी हैं। बर्थ आपको ध्यान रखना है लोअर, मिडिल या अपर, ठीक है। तो जैसे मेरे को लोअर रखना है यानी कि नीचे का रखना है, तो मेरे को लोअर पे मैंने क्लिक कर दिया। सारी डिटेल चेक करने के बाद आपको ऐड पैसेंजर पे क्लिक करना है। तो मैंने यहाँ पे दो टिकट बुक करी हैं और यानी कि दो पैसेंजर की यहाँ पे डिटेल डाल दी है, एक और दो लिखे लिखा हुआ है, ठीक है। अब आपको रिव्यू जर्नी डिटेल्स पे क्लिक कर देना है। उससे पहले एक बार नीचे देख लेते हैं, यहाँ पे पेमेंट मोड का भी ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आपको दो तरीके मिलेंगे, आ, मैं समझा देता हूँ। एक तो डेबिट क्रेडिट कार्ड हो गया, दूसरा हो गया यूपीआई वगैरह। और नीचे ट्रैवल इंश्योरेंस का भी ऑप्शन आ रहा है। पैंतीस पैसे पर पर्सन का इंश्योरेंस आप चाहें तो कराएं, चाहें तो ना कराएं, ये भी ऑप्शनल है, आप येस नो कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद रिव्यू जर्नी पे डिटेल्स पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद एक बार रिव्यू कर लीजिए जो भी आपने यहाँ पे अपना डाटा फिल करा है, train कौन सी है, किस डेट में है, कहाँ से कहाँ तक है, अवेलेबल है कि नहीं है, पैसेंजर डिटेल, नीचे आ जाइए, सारे डिटेल यहाँ पे चेक कर लीजिए। नीचे देखिए कैप्चा कोड आपको फिल करना है, तो मैं इसे फिल कर देता हूँ। कैप्चा कोड मैंने यहाँ पे फिल कर दिया। अब सात सौ इकतीस रुपये के दो टिकट यहाँ पे मेरे बुक हो रहे हैं, वो भी कंफर्म, ठीक है। वेटिंग नहीं है, बिल्कुल अवेलेबल यहाँ पे दिखा रहा है स्लीपर में। प्रोसीड टू पे का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे आपको येस करना है। अब यहाँ पे आपका मेक पेमेंट का ऑप्शन आ गया, multiple payment option, wallet, pay later, EMI, तो मैं मल्टीपल पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद सभी तरह के यहाँ पे आपको मोड मिल जाएंगे पेमेंट करने के, जो भी आपको ठीक लगता है आप उस पर क्लिक करके यहाँ पे पे कर सकते हैं। तो मेरे को डेबिट या क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करनी है, मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, या फिर नेट बैंकिंग से भी आप कर सकते हैं। यूपीआई का अगर आप ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे तो आप यूपीआई से भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सात सौ अड़तीस रुपये चालीस पैसे पे कर रहा हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मेरी जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो चुकी है, ट्रांजैक्शन आईडी आ रही है, थैंक यू लिखा हुआ आ गया और सारी डिटेल मेरी मेल आईडी पे सेंड कर दी गई है, ठीक है ना। अब मैं आपको सब कुछ यहाँ पे क्रॉस चेक करके दिखा देता हूँ। थोड़ा सा नीचे आ जाइए। ये मेरी पैसेंजर की इन्फॉर्मेशन हो गई, किसके नाम से मेरी दोनों टिकट बुक हैं, और नीचे जो मैंने पेमेंट करी है वो पेमेंट की डिटेल भी यहाँ पे आ रही है। ठीक है, थोड़ा सा और नीचे देख लेते हैं। यहाँ पे इन्होंने एक नॉर्मली इन्फॉर्मेशन के लिए एक बार कोड भी दे रखा है। वापस से ऊपर आ जाते हैं और ठीक है, जो आप लोगों ने यहाँ पे टिकट बुक करा है आप उसको सिंपल यहाँ पे डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पे डाउनलोड का देखिए लोगो बना हुआ है, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ से आपको ओके करके इसे डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, ये सीधा आपके फ़ोन के फाइल मैनेजर में, अगर आप डेस्कटॉप से करते हैं तो वहाँ पे भी आपके माई कंप्यूटर वाले ऑप्शन में चले जाएगी। इस तरीके से आप यहाँ पे अपनी जो आपने train की टिकट बुक करी है उसे ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पे शेयर का ऑप्शन आ रहा है, आप शेयर भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये तो था हमारा train की टिकट बुक करने का प्रोसेस। अगर गलती से आप लोगों को अपनी train की टिकट कैंसिल करनी पड़ जाए तो मैं आपको उसका प्रोसेस भी बता देता हूँ कि आपको अपनी train की जो आपने टिकट बुक करी है उसे कैंसिल कैसे करना है। तो यहाँ पे देखिए माई ट्रांजेक्शन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर सबसे ऊपर देखिए लास्ट ट्रांजेक्शन का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो जो आपने अपनी train की टिकट बुक करी थी, देखिए स्टेटस आ रहा है बुक, वही आपकी train आ रही है सेम, इस पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आप इसी पेज पर आ जाएंगे जहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी वगैरह आ रहा था। अब यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है, सबसे ऊपर देखिए थ्री डॉट बने हुए हैं, इन पे आपको क्लिक कर देना है। और देखिए आपका दूसरे नंबर पे कैंसिल टिकट का यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है। तो इस पर क्लिक करते ही आपकी जो train की टिकट आपने बुक कर रखी है वो यहाँ पे आपकी कैंसिल हो जाएगी। और जो रिफंड है आपका, जिस पेमेंट मोड से आपने पेमेंट करी है सेम उसी मोड में आपकी पेमेंट वापस कर दी जाएगी। और यहाँ पे सबसे नीचे देखिए टिकट रिफंड हिस्ट्री, जो भी आपका रिफंड आएगा उसकी हिस्ट्री आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं माई ट्रांजेक्शन में जाके। ठीक है दोस्तों, I hope so आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि घर बैठे आप रेलवे टिकट को ईजिली कैसे बुक कर सकते हैं, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आज के लिए बस इतना ही। तो guys thanks for watching this video and subscribe this channel.